तो नाउ स्टूडेंट्स, आज हम ऑनलाइन मार्केट प्लेस के जो आखिरी दो हमारे कंपोनेंट्स हैं, जिसको अमूमन हम लोग बोलते हैं इन्फ्लुएंसर्स एंड Media Sites। अब बेसिकली पहले ये समझें कि इन्फ्लुएंसर क्या होता है, व्हाट इज, मैं किसको इन्फ्लुएंसर बोल रहा हूँ। इन्फ्लुएंसर से बेसिकली मुराद ये है कि ऐसी कम्युनिटी या ऐसे लोग या ऐसे, ऐसे ब्रांड्स जो अगर आपके E-Commerce स्टोर को या आपके ऑफर किए हुए प्रोडक्ट को अगर इंडोर्स कर दें या वो अगर ये बोल दें कि it is a good product to use, तो वो उनको हम लोग बेसिकली इन्फ्लुएंसर्स बोलते हैं। इन्फ्लुएंसर्स की जो बहुत बड़ी एग्जाम्पल है वो बेसिकली आजकल के ज़माने में डिफरेंट ब्लॉग्स हैं, ब्लॉग्स हैं या सोशल मीडिया के, फॉर एग्जांपल फेसबुक का कोई अगर एक स्पेसिफिक पेज है, उस पेज पे अगर आपके प्रोडक्ट को स्पेसिफिकली बाय नेम कोई सेलिब्रिटी इंडोर्स कर दे तो उससे आपकी मार्केट वैल्यू या उससे आपकी जो मार्केट प्लेस के अंदर उसकी जो नीश है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाती है। यानी आप यूं समझें कि अगर मुझे दस चीज़ों में से कोई एक चीज़ खरीदनी है, अगर मुझे दस अवेलेबल चीज़ों में से जो मार्केट में अवेलेबल है मेरी मर्जी के मुताबिक, अगर उनमें से मुझे कोई एक चीज़ खरीदनी है तो, तो नेचुरली साइकोलॉजिकली ये बात है कि मैं सबसे पहले वो चीज़ देखूंगा जो किसी और ने रिकमेंड की हुई है और ख़ास तौर पे एक ऐसे बंदे ने या ऐसी, ऐसी पर्सनैलिटी ने रिकमेंड की हुई है to whom I look for. ये, ये नेचुरल है, ये साइकोलॉजिकल फैक्ट है, इसमें कोई, इसमें कोई मैथमेटिक्स नहीं है, इसमें कोई आप समझें कोई और फार्मूला नहीं है। It is just, just to play with your human psyche, number one. Number two, कि फॉर एग्जांपल आपका एक E-Commerce का स्टोर है, अब E-Commerce के स्टोर का अंदर आपका जो एंड गोल है वो है कि आपने अपनी ऑब्वियसली सेल ज्यादा करनी है। आप प्रोडक्ट तो ऑफर कर रहे हैं लेकिन आपने सेल ज्यादा करनी है, और आपको ये मालूम है कि ऑनलाइन सेल ज्यादा करने के लिए you have to market. Market क्यों करना है? क्योंकि बेसिकली अगर आपने सेल ज्यादा करनी है तो आपने बेसिकली नंबर ऑफ विजिटर्स जो आपकी वेबसाइट पे आ रहे हैं, E-Commerce स्टोर पे आ रहे हैं, उनका काउंट ज्यादा करना है। तो एक तो ट्रेडिशनल मार्केटिंग के तरीके हैं, दूसरा जो ऑनलाइन मार्केट प्लेस में और चीजें हैं वो ब्लॉग है, सोशल मीडिया के थ्रू मार्केटिंग है, एफिलिएट्स की मार्केटिंग है। एफिलिएट का कॉन्सेप्ट ये होता है कि आसान लफ्जों में कि एक कोई आप समझें एक कोई बड़ा ब्रांड है, उस ब्रांड के साथ कुछ एफिलिएटेड ब्रांड्स हैं। यानी फॉर एग्जांपल आप समझें कि माइक्रोसॉफ्ट कुछ सर्विसेज ऑफर कर रहा है और under the umbrella of Microsoft, Microsoft वाले ही आपको कहते हैं कि हम ये एक्स वाई जी सर्विस भी ऑफर कर रहे हैं, लेकिन वो सर्विस माइक्रोसॉफ्ट वाले ऑफर नहीं कर रहे, माइक्रोसॉफ्ट से किसी थर्ड पार्टी ने या थर्ड कोई कंपनी है उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है और उनको कोई आपस में फाइनेंशियल अंडरस्टैंडिंग है, तो इसको एफिलिएट बोलते हैं। तो एफिलिएट के जरिए भी, यानी अगर आप यूं समझें कि एक ऐसी चीज जिसको माइक्रोसॉफ्ट जैसा ब्रांड इंडोर्स कर दे तो ऑब्वियसली उसकी मार्केट वैल्यू ज्यादा है। यानी मैं अगर कस्टमर हूं और मैं अगर देखूं कि अगर माइक्रोसॉफ्ट एक चीज को रिकमेंड कर रहा है तो नेचुरली मेरा tilt at the time of purchasing उस तरफ होगा जो एक ब्रांड रिकमेंड कर रहा है। एक और कॉन्सेप्ट E-Commerce में बहुत ज्यादा आपको दिमाग में रखना पड़ता है, वो ये रखना पड़ता है कि जो प्रोडक्ट आप ऑफर कर रहे हैं उस प्रोडक्ट की market value currently different market places में क्या है। आसान लफ्जों में आपको समझाता हूं मैं कि फॉर एग्जांपल एक मोबाइल फोन है, आपने एक ऑनलाइन अपना E-Commerce स्टोर ओपन किया, आपने कहा जी कि मैं मोबाइल फोन बेचूंगा, फेयर इनफ। आपने गूगल ट्रेंड के जरिए उसका देखा कि जी इसकी सेल बहुत ज़्यादा हो रही है, डिमांड बहुत ज़्यादा है, सर्चेज बहुत ज़्यादा हो रही हैं, यू डिसाइडेड कि जी मैं मोबाइल फ़ोन बेचूंगा, फेयर इनफ। अब अगला स्टेप ये है कि अब आपने ये देखना है कि मोबाइल फ़ोन अगर मैं लेट सपोज आठ सौ डॉलर का ऑफर करता हूं अपने E-Commerce स्टोर के ऊपर, एक कस्टमर आता है, क्या उसी ब्रांड का mobile phone current market place में कितने का पड़ा हुआ है? यानी उतना प्रोसेसर हो, बाकी जो सारे स्पेक्स हैं वो उतने ही हो जो मैं ऑफर कर रहा हूं, तो मेरे कंपेटिटर्स ने क्या प्राइस रखी हुई है? इसको हम लोग बोलते हैं एग्रीगेटर्स वेबसाइट, यानी एक ऐसी वेबसाइट जो आपको एक, दो, तीन, चार या डिफरेंट मार्केट प्लेसेस से सेम प्रोडक्ट की प्राइसेस को कंपेयर करके देता है। यानी आपको ये बता देता है फॉर एग्जांपल कि आईफोन सेवन है, वो अगर मैं अमेज़न से खरीदूंगा तो मुझे कितने का उसकी कॉस्ट पड़ेगी, मैं फॉर एग्जांपल अलीबाबा या अली एक्सप्रेस से परचेज करूंगा तो उसकी प्राइस क्या पड़ेगी, एंड सो ऑन। इस तरह की वेबसाइट्स को हम लोग बोलते हैं एग्रीगेटर्स। सो अब हम देखते हैं कि एग्रीगेटर वेबसाइट क्या होती है। सो नाउ स्टूडेंट्स, अब हम एक एग्रीगेटर वेबसाइट को एक्सप्लोर करते हैं। जैसे ही आप ब्राउजर में लिखें कैल्को, dot co dot U K यानी K E L K double O dot C O dot U K तो इस तरह की वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। एग्रीगेटर वेबसाइट आपको बेसिकली ये बताती है कि लेट सपोज अगर आप कोई एक प्रोडक्ट अपनी E-Commerce शॉप में या ऑनलाइन स्टोर में ऑफर करने का प्लान कर रहे हैं, तो वही प्रोडक्ट आपका जो कंपेटिटर है या मार्केट के डिफरेंट वेंडर्स हैं और शॉप्स हैं, वो सेम प्रोडक्ट को क्या प्राइस ऑफर कर रहे हैं। तो लेट सपोज मैं यहाँ पे लिखता हूँ आईफोन लिख देता हूँ या कुछ भी जो प्रोडक्ट मैं ऑफर करना चाह रहा हूँ, आईफोन सेवन लिख देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो just look at the result set, ये बड़ा मज़े का रिजल्ट सेट है। अब ये बेसिकली हमें ये बता रहा है कि अगर आईफोन मैं ख़रीदूँ अमेज़ॉन यूके से तो it will cost me six hundred pound. अगर मैं आईफोन सेवन ख़रीदूँ R D E shop UK से, it will cost me six forty six. E buy से ख़रीदूँ, जस्ट लुक एट दिस, ये मुझे कह रहा है seven forty one pound. Amazon market place seven forty nine. Mecon mobile से अगर मैं ख़रीदूँ फोर सिक्स फोर है और हर एक हर एक के साथ उसका यू आर एल भी आ रहा है। तो ये जब फॉर एग्जांपल आप अपना लेट सपोज ये टॉबी डील्स है, ये थ्री ज़ीरो सेवन है। अब फॉर एग्जांपल आप अपनी प्रोडक्ट ऑफर करना चाह रहे हैं, सेम प्रोडक्ट अपनी वेबसाइट पे ऑफर करना चाह रहे हैं, तो आपके लिए ये फाइंड आउट करना बहुत ज़रूरी होता है एज अ स्टार्टअप कि आप अपने प्रोडक्ट की प्राइस रेंज क्या रखें। तो इस तरह की जो एग्रीगेटर वेबसाइट्स होती हैं वो आपको हेल्प आउट करती हैं कि ऑनलाइन रहते हुए ही आप एक सॉर्ट ऑफ सर्वे कंडक्ट कर सकते हैं कि प्राइस रेंज चल क्या रही है। दूसरा तरीका अमूमन इसका ये होता है कि you have to visit the shops, for example physically Lahore में आप शॉप्स को विजिट करें या कराची में करें, ताकि आप सेम प्रोडक्ट का जो जो मार्केट प्राइस है वो आप फाइंड आउट करने की कोशिश करें। तो एग्रीगेटर्स बेसिकली आपको हेल्प आउट करते हैं डिफरेंट वेबसाइट से डाटा जमा करके एक वेबसाइट पे शो करने में। So this is all about aggregators. Online market place map का जो सबसे आखिरी कंपोनेंट है वो एक्चुअली आपकी डेस्टिनेशन साइट्स है, यानी आपका अपना e commerce store. What does it translate to कि आपने प्रोडक्ट को भी आपने सेलेक्ट कर लिया, आपने उसकी प्राइस भी देख ली, आपने उसकी मार्केटिंग भी कर ली, लेकिन at the end of the day जो आपका अपना ऑनलाइन स्टोर है it has to offer something unique. यानी अगर 10 चीजें मार्केट में अवेलेबल हैं तो एक चीज होती है जिसको हम लोग बोलते हैं OVP, online online value proposition. आसान से लफ्जों में कि अगर मैं किसी की वेबसाइट से कोई चीज परचेज कर रहा हूं तो आजकल कंपटीशन के जमाने में this website has to offer me something unique in form of discount, in form of user experience, in form of some loyalty program and so on. Something different has to be there to attract a customer to do a, a purchase from a website.